जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, भगवान विष्णु का प्रिय महीना बैसाख का महीना शुरू हो चुका है। विष्णु के प्रिय महीने में रोज़ाना एक छोटा सा उपाय करने से, छोटा सा काम करने से माता लक्ष्मी की कृपा आप पर हमेशा बरसती रहेगी। दोस्तों, बैसाख का महीना शुरू हो चुका है। बैसाख हिंदू कैलेंडर का दूसरा महीना है। इस साल बैसाख का महीना 24 अप्रैल से लेकर 23 मई तक रहने वाला है। बैसाख का महीना भगवान विष्णु को बहुत प्रिय है, इसलिए बैसाख माह में रोजाना छोटे-छोटे उपाय करने से माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती हैं। एक मंत्र है, ओम माधवाय नमः। ज्योतिष विद के अनुसार बैसाख के महीने में हर रोज इस मंत्र का जाप करने से विष्णु और लक्ष्मी जी प्रसन्न होकर आशीर्वाद देते हैं। इसके अलावा जो लोग पितृदोष से परेशान हैं, उनके लिए भी ये महीना खास है। ऐसे लोगों को तिल, गुड़, अनाज, फल और जल का दान करना चाहिए। इससे आपके पितरों की कृपा आप पर बरसती रहेगी। बैसाख महीने में गर्मी की तपिश बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसमें प्यासे पशु पक्षियों को जल का प्रबंध करना आपके लिए पुण्य का काम करता है। बैसाख के महीने में लोगों को पंखा, अनाज और चप्पल जूते दान करने से देवी देवता प्रसन्न होते हैं। बैसाख माह में आने वाली अक्षय तृतीया का भी विशेष महत्व होता है। इस दिन सोने चांदी के आभूषण या नई चीज़ों की खरीदारी करने से माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसती है। तो दोस्तों, बैसाख के महीने में आप भी इनमें से एक छोटा सा उपाय करके माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।